अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ butter chicken tikka की बहुत ही डिलीशियस रेसिपी, जिसे हम बना सकते हैं restaurant style बिल्कुल घर पर आसानी से। तो चलिए बनाते हैं butter chicken tikka की ये रेसिपी। ये रेसिपी बनाने के लिए हम एक बाउल लेंगे और उसमें हम ऐड करेंगे one and half tablespoon Kashmiri लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून धनिया ज़ीरा powder, one four teaspoon आमचूर powder, one four teaspoon garam masala powder और नमक लेंगे स्वाद अनुसार। तो सभी पाउडर मसाले और नमक हम इसमें ऐड करेंगे। साथ में हम इसमें ऐड करेंगे दो टीस्पून butter. Butter को मैंने पिघाल लिया है और फिर इसमें ऐड किया है। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये बटर में मैंने मसाले को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, एक मीडियम साइज़ की टमाटर की प्यूरी, साथ में ऐड करेंगे पचास ग्राम के करीब दही। दही को मैंने अच्छी तरह से बीट कर लिया है, इसमें कोई भी लम्ब्स नहीं है। आठ से दस लिए थे मैंने काजू, जिसे मैंने उसका पेस्ट बना लिया है, वो हम इसमें ऐड करेंगे। साथ में ऐड करेंगे एक टेबलस्पून बेसन और एक टीस्पून कसूरी मेथी। इन सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे चिकन। तो यहाँ पर मैंने पाँच सौ ग्राम लिया है बोनलेस चिकन, जिसे मैंने डेढ़ इंच के टुकड़ों में पीसेस कर लिए हैं। ये देखिए अच्छे से साफ़ करके वॉश कर लिया है। साथ में हम इसमें ऐड करेंगे कैप्सिकम और ऑनियन। तो यहाँ पर मैंने प्याज ली है और कैप्सिकम लिया है, जिसके एक इंच के टुकड़े कर लिए हैं। इन सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से कर लेंगे मिक्स। और अब हम इस पे देंगे कोयले का स्मोकी फ्लेवर। तो यहाँ पर मैंने अच्छी तरह से देखिए कोयले को गर्म कर लिया है और उसे एक प्लेट पर रख दिया है। अब हम उस पर ऐड करेंगे तेल, घी या butter और ढककर हम इसे रहने देंगे तीन से चार मिनट के लिए, ताकि स्मोकी फ्लेवर अच्छी तरह से चिकन में आ जाए। स्मोकी फ्लेवर से चिकन में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैंने तीन से चार मिनट तक स्मोकी फ्लेवर दे दिया है। अब हम ये प्लेट को निकाल लेंगे। अब हम इसे फिर से ढककर मैरिनेट होने देंगे लगभग एक घंटे के लिए।
तो ये एक घंटे तक मैंने मैरिनेट कर लिया है। तो इसे हम एक बार कर लेंगे मिक्स। और ये मैंने स्कीवर्स ले लिए हैं। स्कीवर्स को मैंने पानी में भिगो कर रखा हुआ था ताकि फ्राई करते वक्त वो काले ना पड़े। तो अब हम स्कीवर्स में पियर्स कर लेंगे चिकन और कैप्सिकम को इस तरह से। बीच में मैं प्याज ऐड कर रही हूँ चिकन के साथ और कैप्सिकम भी मैंने ऐड किया है। और इसी तरह से सभी स्कीवर्स में हम पियर्स कर लेंगे चिकन और सभी सेट कर लेंगे अच्छी तरह से। तो इसी तरह से हम सभी स्कीवर्स को सेट कर लेंगे। यहाँ पर मैंने एक पैन गरम कर लिया है और उस पर हम ऐड करेंगे एक टेबलस्पून तेल और थोड़ा सा बटर। अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। बटर ऐड करने के बाद हम इस पर रख देंगे चिकन को और मीडियम फ्लेम पर हमें इसे फ्राई करना है, मीडियम टू लो फ्लेम पर, ताकि चिकन अच्छी तरह से फ्राई हो और वो अंदर से कच्चे ना रहे। तो हमें ग्रिल मार्क्स आने तक हर तरफ से चिकन को फ्राई करना है। तो गैस की फ्लेम मैंने मीडियम टू लो रखी है और मीडियम टू लो फ्लेम पर हम चिकन को कर रहे हैं फ्राई। तो ये देखिए पलट लेंगे और हर तरफ से चिकन को हम इसी तरह से फ्राई करेंगे। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से ये फ्राई हो रहे हैं। हर तरफ से हमें चिकन को इसी तरह से कर लेना है फ्राई। चिकन पे अच्छी तरह से ग्रिल मार्क्स आ गए हैं और ये अच्छी तरह से चिकन जो है वो फ्राई हो गया है। तो ये हमारी बटर चिकन टिक्का की रेसिपी तैयार है। तो आप भी इसी तरह से ये रेसिपी को ज़रूर बनाएं। रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching, have a good day.